Hi friend, all education for you में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे बौद्ध धर्म यानी गौतम बुद्ध, क्योंकि एग्जाम में गौतम बुद्ध से हमेशा प्रश्न बनते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। फर्स्ट है कि बौद्ध धर्म की स्थापना गौतम बुद्ध ने किया था, ये आप लोग को पता रहेगा। गौतम बुद्ध का जन्म नेपाल के तराई में स्थित कपिल वस्तु के लुम्बिनी ग्राम में, गौतम बुद्ध का जन्म कपिल वस्तु के लुम्बिनी ग्राम में हुआ था। ये शाक्य कुल के पाँच सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध जो था शाक्य कुल के थे, शाक्य वंश के थे, पाँच सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था। तो शाक्य वंश आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछते हैं। बुद्ध का माता का नाम महामाया था, जो कोलीय वंश से संबंधित था। बुद्ध की माता का नाम महामाया था, जो कोलीय वंश से संबंधित था। बुद्ध का अर्थ क्या होता है? तो बुद्ध का अर्थ होता है ज्ञान। गौतम बुद्ध को बोध गया में फल्गु नदी किनारे पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्ति हुआ था। गौतम बुद्ध के बोध गया में फल्गु नदी किनारे पीपल के वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। बुद्ध का पालन पोषण मौसी प्रजापति गौतमी ने किया था। बुद्ध का पालन जो पोषण है मौसी उसकी किया था, प्रजापति गौतमी ने किया था। तो इसको आप याद रखेंगे। बुद्ध के प्रारंभिक गुरु अलार कलाम थे। बुद्ध के प्रारंभिक गुरु अलार कलाम थे। उसके बाद राजगीर के रुद्र क्रामपुत्र से शिक्षा प्राप्त लिया था। गौतम बुद्ध के प्रारंभिक गुरु की बात किया जाए तो अलार कलाम थे। उसके बाद राजगीर के रुद्र क्रामपुत्र से शिक्षा लिया था। तो इसको आप याद रखेंगे। देखिए महामाया, तो महामाया था, था गौतम बुद्ध की माँ का नाम था। गौतम बुद्ध की नाम माँ का नाम महामाया था। राहुल गौतम बुद्ध का पुत्र था। राहुल जो था गौतम बुद्ध के पुत्र। चन्ना बुद्ध का सारथी था, चन्ना था। कंथक बुद्ध का प्रिय घोड़ा, बुद्ध का प्रिय घोड़ा कंथक था। सुजाता कृषक बाला था, जिसकी दीर दी हुई खीर बुद्ध ने खाई थी। तो सुजाता जिसकी दी खीर बुद्ध ने खाई थी। प्रजापति गौतमी बुद्ध की मौसी की नाम था प्रजापति गौतमी। वो प्रथम बौद्ध भिक्षुणी भी थे। प्रथम बौद्ध भिक्षुणी तो प्रजापति गौतमी हो जाएगी उसकी मौसी। अलार कलाम जिससे बुद्ध ने योग एवं उपनिषद की शिक्षा लिया था। अलार कलाम थे बुद्ध ने जिससे योग और उपनिषद की शिक्षा लिया था। सुभच जिसे बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश दिया था। तो बुद्ध ने अंतिम उपदेश दिया था सुभच को, तो सुभच आपको याद रखना है। देवदत्त बुद्ध का चचेरा भाई का नाम था देवदत्त। अश्वत्थ अश्वत्थ वह पीपल वृक्ष था जिसके नीचे बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुआ था। तो पीपल वृक्ष के नीचे वह अश्वत्थ था। स्तूप महापरिणाम का प्रतीक था। स्तूप जो था महापरिमाण के प्रतीक था। वैशाली जहां बुद्ध का अंतिम वर्षा काल बीता था उसे वैशाली में हुआ था। साल वृक्ष जिसके नीचे बुद्ध की मृत्यु हुई थी, बुद्ध की मृत्यु साल वृक्ष के नीचे हुआ था। तो साल वृक्ष आपको याद रखना है। शुद्धोधन बुद्ध के पिता, बुद्ध के पिता का नाम था शुद्धोधन, वो शाक्य कुल के मुखिया थे, इसलिए गौतम बुद्ध भी शाक्य कुल के संबंधित थे। यशोधरा, यशोधरा बुद्ध के पत्नी का नाम था यशोधरा, तो इसको आप याद रखना है। और महावीर का पत्नी का भी नाम था यशोधा, उसमें था महावीर का पत्नी का नाम यशोधा था। अब बुद्ध की पत्नी का नाम है यशोधरा, तो इसको आप याद रखेंगे। देखिए बुद्ध के जीवन से जुड़े प्रतीक, हाथी बुद्ध के गर्भ से आने का प्रतीक था। हाथी था बुद्ध के गर्भ से आने का प्रतीक, वो हाथी था। कमल बुद्ध का जन्म, बुद्ध की जन्म की बात किया जाए तो वो कमल था। बुद्ध का जन्म का प्रतीक कमल था। और हाथी था बुद्ध के गर्भ से आने का प्रतीक। साण यौवन का प्रतीक था, बुद्ध के यौवन का प्रतीक बुद्ध के साण था। घोड़ा था गृह त्याग का प्रतीक, गौतम बुद्ध का गृह त्याग का प्रतीक घोड़ा था। पीपल ज्ञान का प्रतीक पीपल था। शेर समृद्धि का प्रतीक था, शेर था समृद्धि का प्रतीक। पद चिन्ह निर्वाण का प्रतीक, पद चिन्ह था निर्वाण का प्रतीक। स्तूप बुद्ध की मृत्यु का प्रतीक था स्तूप, तो इसको आप याद रखेंगे। एक बार देखते हैं, हाथी बुद्ध के गर्भ से आने का प्रतीक, कमल जन्म का प्रतीक, साण यौवन का प्रतीक, घोड़ा गृह त्याग, पीपल ज्ञान की प्राप्ति, शेर समृद्धि का प्रतीक, पदचिन्ह निर्वाण का प्रतीक, स्तूप मृत्यु का प्रतीक, तो इसको आप याद रखेंगे। गौतम बुद्ध ने 29 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग दिया था। गृह त्याग 29 वर्ष की अवस्था में दिया था। गौतम बुद्ध की गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। बुद्ध के गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है, तो इसको आप याद रखेंगे। बुद्ध, गौतम बुद्ध सात वर्ष तक ज्ञान की खोज में इधर उधर भटकने के बाद सर्वप्रथम वैशाली के समीप अलार कलाम तथा उद्दक रामपुत्र नामक दो गुरुओं से शिक्षा लिया था। सात वर्ष के तब इधर उधर भटकने के बाद वैशाली के नज़दीक अलार कलाम और उद्धक रामपुत्र नामक दो गुरुओं से शिक्षा प्राप्त किया था। तो इसको आप याद रखेंगे। गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़े चार दृश्य जिन्हें देखकर उन्हें वैराग्य की भावना प्रबल उठी। तो प्रथम दृश्य तो वृद्ध व्यक्ति को देखा था। गौतम बुद्ध का प्रथम दृश्य था वृद्ध व्यक्ति यानी बूढ़ा आदमी। उसके बाद दूसरा दृश्य दिखा था रोगग्रस्त व्यक्ति, तीसरा दृश्य मृतक व्यक्ति और चौथा दृश्य सन्यासी। यानी पहला बूढ़ा आदमी देखा था, उसके बाद रोगग्रस्त व्यक्ति, बूढ़ा के बाद उसकी बीमारी हो गया, उसके बाद मृतक उसकी मृत्यु हो गया, उसके बाद सन्यासी हो गया। इस तरह के इसको याद रखेंगे। तो पहला दृश्य ये एग्जाम में पूछता है तो बूढ़ा व्यक्ति दिखा था, वृद्ध व्यक्ति, उसके बाद रोग, उसके बाद मृत्यु, उसके बाद सन्यासी, तो लास्ट में सन्यासी व्यक्ति दिखा था। गौतम बुद्ध ने छः वर्ष तक अथक परिश्रम एवं घोर तपस्या के बाद वैशाली पूर्णिया की रात फल्गु एवं निरंजना नदी, फल्गु नदी को निरंजना नदी कहते हैं, उसके किनारे पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त हुआ। इसी दिन से वो तथागत हो गए। तो छः वर्ष की तपस्या के बाद, ये आपको याद रखना है, छः वर्ष, छः वर्ष की तपस्या के बाद गौतम बुद्ध को निरंजना नदी या फल्गु नदी किनारे ज्ञान की प्राप्ति हुआ था। उरुग्वे से वो सारनाथ पहुँचे। बुद्ध गौतम बुद्ध उरुग्वे से सारनाथ पहुँचे। यहाँ पर उन्होंने पांच ब्राह्मण को अपना प्रथम उपदेश दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं। तो सारनाथ में दिया था, वहीं से धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जा गया है। गौतम बुद्ध ने तपस्य एवं काल्पिक नामक दो शूद्रों को बौद्ध धर्म का प्रथम अनुयायी बनाया। तो प्रथम अनुयायी बनाया था तपस और काल्पिक नामक दो शूद्रों को। तो तपस और काल्पिक आपको याद रखना है। तपस और काल्पिक नामक दो शूद्रों को बौद्ध धर्म का प्रथम अनुयायी बनाया था। गौतम बुद्ध का सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिया था। अब बौद्ध गौतम बुद्ध का सर्वाधिक प्रचार कौशल राज में हुआ था। सबसे ज़्यादा बौद्ध धर्म का प्रचार कौशल राज में हुआ था। गौतम बुद्ध के पांच प्रिय शिष्य हैं। पांचों प्रिय शिष्य का आपको याद रखना है। गौतम बुद्ध के पांच प्रिय शिष्य अनिरुद्ध, आनंद, उपाली, सरिपुत्र और मोदगल्यायन। तो अनिरुद्ध, आनंद, उपाली, सरिपुत्र और मोगगल्यायन आपको याद रखना है। गौतम बुद्ध की प्रसिद्ध अनुयायी शासक बिंबिसार, प्रसेनजित और उदयन थे। गौतम बुद्ध के प्रसिद्ध अनुयायी शासक था बिंबिसार, प्रसेनजित और उदयन।
गौतम बुद्ध अपना प्रचार करते हुए मल्ल की राजधानी पावा पहुंचे। वहां चुंद नामक लोहार की अमर वाटिका में पहुंचे। चुंद नामक लोहार, और उसने बुद्ध को शुक्र मच्छर खाने को दिया, जिससे उन्हें रक्त तिसार हो गया और भयानक पीड़ा उत्पन्न होने लगे। ये चुंद जो नामक व्यक्ति जो था, इसी से गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई थी। तो आपको याद रखना है चुन्न नामक व्यक्ति। और इसी वेदना के बाद वो कुशीनगर पहुंचे और वहीं मृत्यु हो गई। यही चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में मृत्यु हो गया था। उन्होंने शरीर त्याग दिया। अब बौद्ध धर्म में इन्हें महापरिनिर्वाण कहा जाता है। यही चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में गौतम बुद्ध की अस्सी वर्ष में अवस्था में उसकी मृत्यु हो गई। वो उन्होंने अपना शरीर को त्याग दिया और यही मृत्यु के बाद उन्हें महापरिणाम कहा गया है। तो इसको आप याद रखेंगे। गौ देखिए, बुद्ध के धर्म के त्रिरत्न थे, तो बुद्ध धर्म और संघ, ये तीनों को आपको याद रखना एग्जाम में पूछते हैं कि कौन से बुद्ध धर्म के त्रिरत्न नहीं है, तो त्रिरत्न तीनों याद रखना है। बुद्ध धम्म संघ, बुद्ध धम्म संघ, बुद्ध धम्म संघ आपको याद रखना है। उसके बाद है बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थान को विहार कहा जाता है। बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थान को विहार कहा जाता है और इसके पूजा स्थल को चैत्य कहा जाता है। निवास स्थान को विहार कहेंगे, अब पूजा स्थल को चैत्य कहा गया है। इसको आपको याद रखना है। तो आज के लिए इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।